भारत का नया संसत भवन, हमारी उम्मीदों का नया घर, हमारे संबिधान को संभालने वालों के लिए एक ऐसा घर, जहां 140 करोड हिंदुस्तानी एक परिवार हैं। ये नया घर इतना बड़ा हो, कि इसमें देश के हर प्रांथ, प्रदेश, गाउं, शहर, कोने-कोने के लिए जगा बन सके। इस घर की बाहें इतनी चौड़ी हों, कि देश की हर जाती-प्रजाती, हर धर्म को प्यार कर सके। इसकी नजर इतनी गहरी हों, कि देश के हर एक नागरिक को देख सके, जान सके, उनकी समस्याओं को पहचान सके। यहां सत्यमेव जैते का नारा, स्लोगन नहीं, विश्वास हो। यहां अशोक चक्र का हाती घोड़ा, शेर और खंबा, लोगो नहीं, हमारा इतिहास। It is said that a parliament is to the nation, what the soul is to the body. My sincerest prayer is that the soul of democracy remains robust in its new home and continues to foster liberty, fraternity and equality for ages to come. May this new abode of democracy build a new age that is renowned for its scientific temper and empathy for all, a new parliament for a new India, but with the same age-old dream, the glory of India, of our nation. Jai Hind नमस्कार, मेरा नाम अक्षे कुमार और हर उस इंसान की तरह, जिससे भारत और उसके तरक्की पे गर्व है, मुझे इस नई पार्लिमेंट बिल्डिंग की तस्वीरे देखके, एक अलगी खुशी मिल रही है. मुझे याद है, डेली में जब मैं रहता था, और अपने माता-पिता के साथ, इंडिया गेट और उसके आसपास घूमने चाहता था, तो ज्यादा तर बिल्डिंगे अंग्रेजों की बनाई हुई दिखती थी. Today, on seeing this brand new, grand new building, my heart is filled with pride. The Indian Parliament is the temple of democracy. ये एक नए भारत की पैचान है. ऐसा हिंदुस्तान जो ना सिर्फ कल्चर और हेरिटेज में सबसे आगे रहा है, पर अब अपने प्रोग्रेस से, तरक्की से, सारी दुनिया से आगे बढ़ रहा है. जब आप इस Parliament Building को देखें, तो जरूर याद रखिएगा, कि हमारा देश कहा था और कहा आगे निकल गया. Today is a moment of glory. It is a moment of pride. And from the bottom of my heart, I want to congratulate the Honourable Prime Minister for making this day possible. God bless India with more and more progress in the years to come. Jai Hin, Jai Bharat.